जूटर लिल भगुआ मानियत तेजश्व यादोजी जो पारिवारिक अनुकम्तफा पर विपक्ष्ट के नेता बने हुए है तो भारतिय संबिधान के अनुचे 325 और 326 के अनुसार परतेक वयस्क नागरी जो पागल और अपराधी नहो मताधिकार प्राप्त है तो मानियत तेजश्व यादोजी पागल है नहीं और ये दोष्ट अपराधी है नहीं तो ऐसी सिदी में मताधिकार का आपने इस्तेमाल क्यों नहीं क्या वोट क्यों नहीं डाला इसलिए चुकि आप बारिवारिक सत्ता के पठाधीस हैं इसलिए हम यह उम्मीद करते हैं कि लोग तंत्र के बड़ा सब दिधान बचाओ और क्या-क्या फंजिवाडा नारा लगाते थे उसके खुलादी पती बने हुए थे तो इस्तिफा दीए वोट क्यों नहीं डाला कारण का खुलासा करिए किस कारण से आपने वोट नहीं डाला और बिहारिक में आप भूंगु डालने के लिए और खुद वोट डालने का समय आया तो खरार पाए गया है इसलिए आप विपक्ष के नेता के पत से इस्तिफा दीजिया और साथी साथ अपने पितासरी के बारे में बताईए मानी लालो पुशाद जी के बारे में जमानत के लिए तो कोट जाते हैं वोट अधालने का दिकार के लिए लालो जी ने कोट में कोई याजिका दाखिल कि नहीं इस बात को भी साढ़ीर है हमारे फीस्बुक पीज को लाइक करें ट्विटर पर फॉलो करें न्यूज भीहार लाइक और साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना ना मुदें धन्यवाद